कर्चना थाना क्षेत्र के धरी गाव में प्रेमी संग मिलकर पत्नी ने पती की गला दबा कर खत्या कर दी ग्रामीनों ने प्रेमी को पकड़ कर जम कर पीटा जिसकी इलाज के दोरान प्रेमी की अस्पताल में हुई मौत पुलिस ने आरोपी पत्नी को गिरफतार कर लिया है दोनों शव को पोस्ट माटम के लिए भेज कर जाच परताल में जूटी पुलिस पुलिस मौके पहुची राम बाबू को अस्पताल बिचवाया गया इसमें उन्हें मृत घोशिट कर दिया गया इस प्रकार से इस पूरे प्रकरण में दो लोगों की मृत्ती हुई है तहरीर प्राप्त हो गई है वो खद्मा दर्ज किया जा रहा है कोस्मार्टम रिपोर्ट के आधार पे मिर्ट का कारण स्पस्थ हो जाएगा उश्टास में जनकारी मिली है कि मृत्तक संतोष और राम बाबू दोनों शराब पीने के आदी थे इनमें पिछले एक साल से गहरी दोस्ती थी राम बाबू संतोष के यहां ही आकर रह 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 थ और इसी दरमयान राम बाबू का संतोष की पत्नी गेंदा दीविय से प्रेम पर संग हो गया और इसी के चलते संतोष की हत्या हुई है उसके प्रतशोध में राम बाबू को भी मारा पिता गया जिसे उसको भी compartir हो गैसे उसके भी गंभिर चोटा अय उसकी मिघ्श कर रह कर्चना के दरी गाउन निवासी संतोष प्राइवेट काम करके पत्नी परिवार का भरण पोशन करता था उसकी घर में कुछ दिन से दोस्त राम बाबू विगत कुछ दिन से रहे रहा था ट्रविवार रात दोनों की गला एवं मुह दबाकर हत्या कर दी गई सोमबार सुभग घटना की जानकारी होते ही मृतक संतोष के भाई ब्रिजेश ने पुलिस को सूचना दी सूचना पर पुलिस विभाग के आला अधिकारी मौके पर पहुँचे और जाच शुरू दी है घटना स्थल से वैग्यानिक साक्षे जुटाने के लिए फोरेंसिक टीम को भी लगाया गया है को अधिकंस पुलिस, आधि, के आला हुँचे प imposing लिए मिश नहीं के घर पर पिछले पांच-छे महीने से इनके एक किमीजी जानने वाले है रांबावॉश दोकि कि प्छले उसे महीने से इमहीं के घर पे रह रहे थी थी मुझा इनके साथ ने को संब्द हो गाए तो पीडिक पठ्ष्ट उपना लाए इन संब्दों के आपक्ति की जाती थे और आए दिन इन लोगों में विवाद भी उद्दे रहा था कर दिया गया है जिसे के इम्रत्यों का सही कारण और सही समय की जानकारी की जा सकी कर दिया है जो भी है जो भी हमें चुराग और सथी मिलते जाएंगे उसके आगे कारवाई जारी दिया